नमस्कार आप लोगों को टाप्रेंग लाजस के प्यारे सी यूटूब फैमिली पर स्वागत है आज की लेक्चर में हम लोग बात करने आ लेक अच्छा दस की गडिक के प्रशनौली च्छा दस मलोग पांच की प्यारे बच्चो आज की लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पर नया होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए बिल आइकन को जरूर प्रेस किजिए का ताकि आपको नोटिफिकेशन प्राफ्त होता रहे प्यारे बच्चो और वीडियो पसंद आती है ति वीडियो को लाइक कीज़ों दोस्तों के साथ से करना का गजब का तरीका है पहचान लो कि इन में से सबसे बड़ी कवन है साथ बड़ा है चौविस बड़ा है पचीस बड़ा है ना भाईया कवन बड़ा है पचीस बड़ा है तो भाईया जब पचीस बड़ा है तो इसा समझो कि इनका वर्ग इनका वर्ग यदि इन दोनों के वर्गों के योग के बराबर हो जाए तो समझिए कि ये समकोर्त भुज की भुजाएं हैं नहीं है फिर से एक बार ये रामबार है पहले सवाल के लिए भाईया लिख लीजिएगा कहीं पर दिमाख में नोट कर लो सबसे बड़ी भुजा का वर्ग बराबर बची दो भुजाओं के वर्गों का योग यदि ऐसा कंडिशन होता है तो समकोर्त है और अन्य था नहीं है चलिए बात करते हैं फर्ष्ट नंबर की तो भया सबसे फर्ष्ट नंबर की अगर हम बात करें उसका हल करेंगे तो सबसे बड़ी भुजा है 25 सेंटी मीटर क्या 25 सेंटी मीटर बराबर फिर उसके बाद ये वाले हैं 24 फिर साथ है यदि इनका वर्ग करोगे तो भहिया 625 आएगा इनका वर्ग करेंगे तो 576 उनका वर्ग करेंगे उन चास जोड़ देंगे तो 625 625 दोनों तक बराबर हो गए अतन है यह संकोर्ति रुज की भुजाएं है या लिख सकते हैं अतन है यह संकोर्ति रुज है बस एह आपको बताना है प्याद बस और कुछ भी नहीं करदा है सेकेंड नमबर क्या घरा तीन आठ च्छ सेकेंड नमबर चक्चिक किजे सबसे बड़ी भुजा कौन है आठ आठ का वर्ग इक्वल टू फिर च्छ का वर्ग प्लस तीन का वर्ग छजा के छटीस और तीनकेंड का नो छोड़ देंगे तो पहँतालीस है और यह चौश अठ आएगा भाईए यह दोनों नाठ इक्वल है जब दोनों नाठ इक्वल है लिखेंगे चुकि दोनों पक्च cohort नहीं है तोनों बराबर नहीं है अता आता है यह समकोर त्रभुज नहीं है आयए हम बात करते हैं थर्ड नंबर का है थर्ड नंबर क्या करा है यह सबसे बड़ी भुजा पाचानिये सबसे बड़ी भुजा सो है कौन है सो सो का वर्ग फिर कौन है असी का वर्ग फिर कौन है पच्छास का वर्ग चलिए सो का वर्ग करेंगे तो दस addition आएगा कितना आ जाएगा पर चाथ जाए index तो लगभग नवासी सवार है न की दसजार आ रहा है यह दोनों नाट इक्कोल है अतलिक देंगे यह समकोड त्रभोज नहीं है यह समकोड त्रभोज नहीं है यह हो गए प्यार बच्छो तेसरा उम्मीद है कि आपको यह पहले और दूसरे और तीसरे सवाल को यह आप समझ लिए ओंगे तो चौता सवाल हमारे यूपी वोड की प्यारे बच्छो यह इन चौते सवाल का जो जवाब है वो कमेंट बॉक्स में जरूर रिप्लाई करेंगे कि सर जी यह जो है समकोड त्रभोज है या नहीं है आपका आपके रिप्लाई का इंतजार किया जाएगा प् हम बढ़ते हैं प्रस्थ नंबर दो की तरफ प्रस नंबर दो क्या का रहा है वी आ की और एक शंकोडतिवुज है पी दिए क्योर एक संकोड तरभोज है प्र gateway其实 क्यो एर है वह बिंदू यंयं पर इस प्रेकार स्तित है क्यूं आर Q-R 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 पर बिंदुयम इस प्रकार इस्तित है कि PM PM लंब है Q-R पर QR पर अर्था दिया है कि यह जो PM रेखा है वो Q-R पर क्या है? लंब है Q-R पर क्या है? यह लंब है तो सिद्ध करना है ऐसे आपको एक्जाम में लिखना है प्याले बच्चो यह नहीं कुछ और लिखे और लिख क्या है सिद्ध करना है PM का वर्ग बराबर Q-R एक अदम हलवा वाला स्वाल है प्याले बच्चो ध्यान से लिखेगा अब हम करते क्या है? यह हमको प्रूब करना है तो सबसे पहले हमने कहा यदि ये दोनों त्रवोज एक दूसरे के समरूप हो जाए यदि दोनों त्रवोज एक दूसरे के समरूप हो जाए तो इनकी संगत भुजाओं का अनुपात भी आपस में क्या होंगे? बराबर होंगे अब देखो समरूप कईसे होंगे यह मान लीजे यह वी 90 एक एक कोड़ बराबर हो गया पिर दूसरा आप बता दिजेगा यह जो इनकी यह वाली भुजाए हैं से यह दोनों त्रभुज क्या हो जाएंगे दोनों त्रभुज समरूप हो जाएंगे लिखेंगे क्या लिखेंगे प्यार बच्छो त्रभुज पी एम क्यों त्रभुज पी एम क्यों त्रभुज पी एम क्यों तथा अगला जो त्रभुज है पी एम आर तथा त्रभुज प PMR एक दूसरे के समरूप है जब ये दोनों एक दूसरे के समरूप है इनकी संगत जो भुजाएं हैं इनकी जो संगत भुजाएं हैं वो बरावर होंगी तो मान लेते हैं ये छोटे वाले त्रभुज की ये लंब है और इनकी ये क्या है आधार है तो इधर की PM बटे क्या हो जाएगा QM बरावर PM बटे ये मार मतलब आप क्या कर सकते हैं प्यारे बच्चो इधर ध्यान से देखेगा क्या लिया गया PM देखे क्या PM का अनुपात किस से लिया जारा प्यारे बच्चो इधर देखे इधर PM का अनुपात लिये हैं तो इधर हम लोग QM का लिये हैं ठीक अब हम करते क्या है अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चो अगली बार क्या करेंगे कि ये PM का अनुपात लेंगे क्या करेंगे ये PM का अनुपात लेंगे और किसका लेंगे MR का अनुपात लेंगे तो क्या करेंगे PM बटे क्या कर देंगे प्यार्वेट चो MR इधर दिखे पीम बटे क्या लिख देंगे MR मतला इधर की लंब इधर का आधार इधर का लंब इधर का लंब इधर का लंब इधर का नुपाद दोनों वापस में ब्राबर हैं अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो क्या हो जाएगा पीम गुड़े MR हो जाएगा और पीम गुड़े क्या हो जाएगा qr देखे पीम गुड़े MR और पीम गुड़े क्या हो जाएगा qm आपको चाहिए क्या qm into mr qm into mr एक तरफ होने चाहिए तो qm into mr किस कंडीशन में आएंगे प्यारे बच्चो थोड़ा सा गर सबर किया थोड़ा सा समझे कि यदि आपको यह चीज़ चाहिए तो हम करते क्या है भया इनको उलट देते हैं यानि यह चीज़ उपर चली जाए और यह चीज़ कहा आ जाए नीचे आ जाए तो दूसर प्यारे बच्चो देखिए यह वाले चीज़ को हम उपर ले जा रहे हैं और यह वाले चीज़ को नीचे की तरफ ले आ रहे हैं ध्यान से दिखेगा तो आया pm बटे क्या हो जाएगा qm और mr उपर चले गए और pm नीचे आ गए क्यूंकि मुझे इस प्रिकार का लाना था इन दोनों को हम गुड़ा कर देते हैं तो पीम का वर्ग हो जाएगा अधर गुड़ा कर देंगे qm into mr आ जाएगा इस प्रिकार प्यारे बच्चो यह जो सवाल है वह आपका क्या हो जाता है सिद्ध हो जाता है आप इन दोनों का एक स्क्रिंशॉट लीजिएगा फिर हम ब a b d एक क्या है समकोड त्रिफुज है एक समकोड त्रिफुज है जिसका कौण एस समकोड है दर्साइये की फर्स्ट पॉर्शन a b इसक्या ब्राबर b e c into b d तो सबसे पहले यदि हमको यह चीज प्रूफ करना है तो देखना पड़ेगा कि यह भुजाएं कौन सी त्रिफुज में आ रही है तो देखिए कहां पर आ रही है a b b c को अगर इधर ले जाएं तो a b बटे b c तो a b और b c तो a b और b c एक हो गया और a b और b d b d किसमें आ रहे हैं प्यारे बच्चों जो b d है वो पूरा यहां से लेके यहां तक आ रहा है यानि हमको कौन सा त्रिफुज लेना है जानते हैं हमको त्रिफुज लेना है भिया b d a और उसके बाद a a c b इस बात को ध्यान देना है कौन सा लेना फर्स्ट पॉर्सन के लिए हम लोग बात कर रहे हैं त्रिफुज त्रिफुज b d a तथा त्रिफुज a b c या a c b त्रिफुज a c b में यदि हम इन दोनों त्रिफुज की बात करें प्यारे बक्चो तो ये दोनों त्रिफुज एक दूसरे के समरोप है क्यों समरोप है क्योंकि ये और ये ये और ये दोनों कोड आके नब्बे है और दोनों कोड नब्बे है साथ में ये एक उभय निष्ट है तो लिखा जा सकता है प्यारे बच्चो क्या लिखा जा सकता है कोड a बराबर कोड c क्यों बराबर है क्योंकि भईया समकोड है क्या है संकोड है अब आगे हम बात करते हैं कोड़ी दोनों में उभय निश्थ है तो हम कौन सा नियम लगा सकते हैं प्यारे बक्चो एए एए सम्रुपता नियम से एंगल इंगल समरूपता नियम से ये दोनों त्रिभुज कौन त्रिभुज B, D, A समरूप हैं त्रिभुज A, C, B के जब ये समरूप हैं तो समरूपता का नियम कहता है कि इनकी संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर होगा अब मुझे जो सिद्ध करना है उस हिसाब से हम संगत अनुपात लेंगे ध्यान ने ना यहीं तो चालाकी करना है आपको A, B का वर्ग मतलब क्रास के हिसाब से हमको A, B लाना देखिए प्याद बचो अब सबसे पहले हम क्या लिखते हैं A, B यानी इस त्रभुज का आधार लिये हैं बड़े वाले त्रभुज का और छोटे वाले त्रभुज दोनों का आधार लिया गया है तो ध्यान से देखेगा अब हम क्या लिखना चारे हैं या क्या लाना चारे हैं प्यारे बच्चों ध्यान से देखेगा अब हमारा BC into BD BC कहां पर है BC ये है अर्थात BC आपकी ये है और BD आपकी ये है BC आपकी यह है प्याल बच्चो BD आपकी यह है तो एक बार हम लिखते हैं AB बटे BC AB बटे BC जहां से AB बटे BC यानि इस तर्भुज की AB बुजा और इस तर्भुज की BC BC अब इस तर्भुज की AB और बड़े वाले तर्भुज की BD बराबर होगा BD बटे AB Cross multiply कर दें AB का गुना AB से कर देंगे AB वर्ग और इधर BC इंटू क्या जाएगा BD तो first portion में आपको यही सिद्ध करने के लिए दे रहा है कि AB का वर्ग बराबर BC इंटू BD एक बार फिर से मैं आपको समझा रहा हूं क्या बच्चों यहां पर आपको क्या करना जानते हैं यहां पर आपको वही भुजाएं लेनी हैं जो समरूप सिद्ध जो आपको यहां अब तब मैंने किया क्या एक बार AB का अनुपात इससे ले लिया और एक बार AB का अनुपात उससे ले लिया बस वही किया गया है दिखिया गया है अब हम second portion की बात करेंगे प्यारे बच्चे इसके second portion का second को अब मुझे कवण Democrats लेना है अब बीसी और दीसी डीसी यानि इन दोनों को लेकर चलना है तो लिखेंगे तरफोज ABC समरूप थीज अपर फोज ए डी सी जो से इंद तो जब समरूप मैं जरासा बता दीजिए समरुप्ता कानियम क्या कहता है अब देखिए फिर से मैंने आपको कहा कि आपको वही लेना है तो AC इधर चाहिए BC नहीं तो एक बार AC का अनुपात BC से एक बार AC का अनुपात CD से तो AC बटे BC बराबर क्या हो जाएगा प्यारे बच्छो CD बटे AC CROSS मुल्टिप्लाई तो AC का गुड़ा AC से AC इस क्या बराबर BC इंटू क्या जाएगा CD यह हो गए आपके सेकंड पॉर्शन कम्प्लेट अब थर्ड पॉर्शन की पारी है 3rd portion क्या करा AD का अवर्ग बढ़र BD into CD अब BD into CD यानि अब हम कौन सा तरभोज लेंगे सोचे यानि पूरा बड़ा वाला तरभोज लेना है और उसके बात ये वाला तरभोज लेना है बड़ा वाला पूरा यानि तरभोज ADB तरभोज ADB समरूप है त्रभोज ACD जब ये एक दूसरे के समरूप है तो समरूपता का नियम लगाएंगे समरूपता का नियम क्या होगा प्यारे बच्चो एक बार पिर से ध्यान देखिए तो AD बटे BD AD बटे BD AD का अनुपात हम लेंगे BD से AD का अनुपात BD बराबर क्या हो जाएगा अब हमको अगली साइड चाहिए CD तो CD बटे क्या लिख देंगे AD CD बटे AD प्रास मल्टीप्लाई तो AD का वर्ग बराबर आ जाएगा BD इंटू क्या हो जाएगा CD तो इस प्रकार प्यारे बच्चो आपका थर्ड पोर्सन भी कंप्लीट हुआ AD का अनुपात BD से CD का अनुपात AD से यानि यह वाली भुजाईस से और पूरी भुजाईस से तो आपके प्रशन का अंसर मिलनाएगा इस प्रकार आप तीसरे प्रशन को हल कर सकते हैं अब हम बात कर रहे हैं प्रस नमबर 4 की क्या करा त्रेंगल ABC एक संदिवाह उत्रभु है जिस तथा कोण सी जिसका कोण सी क्या है समकोड है कोण सी बराबर नबे तो सिद्ध कीजिए तो सिद्ध करना है क्या सिद्ध करना है प्यारे बच्चों सिद्ध करना है A B का वर्ग A B का वर्ग वराबर 2 A C का वर्ग अब बताओ कोंड के सामने वाली भुजा लंब कहलाती है परंतु परंतु प्यारे बच्चो ये 90 है तो यहां लंब नहीं होगा ये हो जाएगी कर्ण वाली भुजा और ये एक लंब मान लिजेगा और एक क्या मान लिजे आधार तो पाइथा गोरस प्रमे से त्रवोज A C B में पाइथा गोरस प्रमे से पाइता गोरस प्रमें से क्या कहता है पाइता गोरस प्रमें कर्ड का वर्ग है यानी AB का वर्ग है बराबर लंब का वर्ग है मतलब AC का वर्ग प्लस आधार का वर्ग यानी BC का वर्ग ए भईया AC की बहलू तो नहीं पता कोई दिक्कत नहीं परन्त यहां एक बताया गया AC आपस में क्या है बराबर है BC के मतलब हम BC के अस्तान पे AC रख सकते हैं चलिए रख दिये आप बताइए AC का वर्ग AC का वर्ग जुड़के हो गया 2AC का वर्ग अब यह AB का वर्ग आ गया तो सायद यदि आप मिला पा रहे होंगे तो यहीं आपको सिद्ध भी करना था प्यारे बच्चो इस प्रेकार आपका प्रस नंबर 3 और 4 दोनों कंप्लेट होते हैं आप इन गाए के स्किन सौ तिरभुज है जिसमें AC वराबर BC मतलग AC यह दोनों भुजाएं और दोनों आपस में बराबर हैं यदि AB का वर्ग यदि AB का वर्ग वराबर 2AC का वर्ग तो सिद्ध कीजिए की ABC एक संकौर्ति वूज है अर्था एबीचे एक संकौर्ति प्यारे बच्चो जब जब इनकी यह दियान दिजेगा यह आपका नब्बे है ठीक हम आपको बता दे रहे हैं यह तब समकोर्त रुभुज होगा जब यह पाइथागोरस प्रमे के नियम से इस भुजा का वर्ग इन दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के क्या हो बराबर हो जाए तो प्यारे बच्चों जो आपको दिया है तो यहां सेस्टाइगीए कि ये आपको जो दिया गया है कि क्या यह इसे लिख सकते हैं से एसी का वर्ग प्लस एसी का वर्ग एसी एसी जोर देंगे तो भी तुप एसी का आजाएगा बिलकुल हो सकता ना अब हम जानते हैं जो एसी है वह बीके बराबर यह आपको दिया है कि ऐसी जो एक बराबर नहीं बलकि बीसी बराबर कि इसके बराबर प्रमे के बिलों से पाइथा गुरस प्रमे के बिलुम से यदि किसी भी तरभुज की एक भुजा का वर्व दो भुजाओं के वर्गों की योग के बराबर है तो वह जो होदा समकोर तरभुज होगा तो लिख देंगे पाइथा गुरस प्रमे के विलोम से त्रमे के विलोम से त्रभुज एबी त्रभुज एबी सी एक समकोड त्रभुज है एक समकोड त्रभुज यह कंप्लेट हो गया आपके अब हम बात करेंगे प्रस नंबर च्छा का अबोरे प्रस नंबर है संभाह। समभावत उत्रभुज एबी सी की भुज़ाय त्टू एब तै की sait आभ इस State इसके सिर्ष्लंब की लंबाई सिर्ष्लंबलब waking कि बड़ाबर में बाट दे रहा सिर्ष्लंब एब Bc का क्या तो मंध्य बिंदु अब जब Bc구요 अमेर्थात हम लिख सकते हैं। Bd बराबर 144 Bc की वैलों हम रख सकते हैं 12a to 2-2 कैंसल से बराबर और बिन रस्तान पर लास कते हैं। आगे का से स suspicious लंब की लंबाई बो में समकौत्र बोऑज इडी वी में रवाज डी वी में पाइथा गोरस प्रमे से पाइथा गोरस प्रमे से पाइथा गोरस प्रमे काता है कंड का वर्ग कंड कौन है एबी कंड का वर्ग एबी बराबर होता है लंब का वर्ग लंब कौन है एडी प्लस आधार है बीडी कि वैल्य रखते हैं Juneating लृवन कितनी है तूंट हो जाएगा कि एडी प्लुकुश नहीं आपको निकालना है अदी बीडी कितना है कि लेदा करेंगे तो इहां चार इस क्यार आएगा यहां A आज जाएगा एकवर्ग इस और यह अधर आएंगे दो तो चार ए माइनस क्या हो जाएका एका वर्ग बराबर आजाएगा एडी का वर्ग कर्णि लग जाएगा अब इदर से ऊबर गटाएंगे तो इधर क्या लग जाएगा ठीक इधर से वह गटाएंगे तो इदर कंडी लग जाएगा तीन एक या बराबर एडी है तो पियादे बच्छों ये इसका कंडी से बाहर आ जाएगा तो under अंडरूर्ट तीन ए हो जाएगा बराबर ए डी तो जो सिर्थ लंबाई है वो अंडरूर्ट तीन एक क्या आ जाएगी बराबर आ जाएगी इस प्रकार आपका छठा और पांचवां दोनों कम्प्लीट होता है आप इसके लिएगा फिर आगे की क्यूस्टन को करते हैं तो व भुजाओं के वर्गों का योग ये विकर्णों के योग के बराबर होता है विकर्णों के वर्गों के योग के क्या होता है वर्गों के योग के वर्गों के योग के बराबर होता है यह आपको प्रूफ करना है त्यानिया आप सवाल को समझेए पहले तो सम्चत्रभुज क कि से ऐसे चत्रभुझ जिनकी चारों हुजाएे सवान वो संचत्रोन होता कितके हैं हम लोग सिद्द करना है वह क्या算ड करना पता है कि ए पी का वर्ग कि प्लस बीए सी का अब करणी करणी भुजाहों कि उनके वर्ग का वर्गों का यूग पर नहीं के दिकान है ए और और कौन है यह बीडी का यही है तो प्यारे बैच्चो इतना लंबा सवाल देखके आपको ड़ना नहीं दिस्वास मानों एकदम हलवा एकदम जवरजस्त एकदम मक्षन वाला सवाल है एकदम जवरजस्त आने वाले चलिए दिखतें कैसे आएगा अब दिखें मैं आपको बताओं सबसे पहले आप इस वाले के आइए ढिस हो एकाँ करें चारों त्रफुज को हल करें चारों त्रफुज में पाथा गोरस्त पर्में लगा कि चात्यम में करूक बंपरत करके चारों को जोड़ने जीने ना आ जाया तो वपाएगा मुझे चलिए ओश् तो A B का वर्ग बराबर होगा A B का वर्ग बराबर क्या हो जाएगा प्यारे बच्छो ध्यान से देखिएगा A B का जो वर्ग होगा वो किसके बराबर होगा O A प्लस O B का वर्ग है O A O A का वर्ग प्लस क्या हो जाएगा A B का वर्ग क्या इतनी बात आपको समझवाई क्या इतनी बाते आपको समझवाई है एक मिनट के लिए आप क्यूस्टन को मिला सकते हैं कि आपके क्यूस्टन यही करें जी बिल्कुल आपकी क्यूस्टन नहीं है अब यहां ध्यान देना है जो ओ ए है वो एसी का आधा है ओ एसी का आधा है मतलब यह वाली लाइन हाफ एसी है एसी का आधा ध्यान से यही चीज रखना यही चीज रखना है अब ध्यान से लीखे भाइया हाफ AC प्लस हाफ BD हो जाएगा तो OA के अस्तान पे 1 बटे 2 AC का वर्ग हो जाएगा और AB के अस्तान पे 1 बटे 2 BD का वर्ग हो जाएगा क्या इतनी बात आपको समझ दारी है कहीं दिक्कते नहीं आनी चाहिए प्यारे बच्छों ध्यान से दिखिएगा अब AB का वर्ग ब्राबर एक बटे-धहर करेंगे, एक बटे-छार ये एसी का वर्ग ये एक बटे-छार बी-डी का वर्ग अब एक बटे-छार अगर हूं कामल ले लें तो का स्क्रा प्लस क्लस क्ञा राजाएगा एक यह आ गए भी का वर्ग क्या इतनी बाते आपको समझ वा रही है अब सेम टू सेम डिक्टोस त्रभुज यह तीनों है तो ऐसे इनको भी हम लेख लेंगे अब हम त्रभुज ए ओडी की बात करेंगे त्रभुज ए ओडी में अब त्रभुज ए ओडी में एडी का वर्ग है एडी का वर्ग बराबर होगा एक बटे चार एक बटे चार सेम टू से मैंसे लिखेंगे एक बटे चार एसे ही त्रभुज डी ओओची की बात होगी त्रभुज दी ओओची में क्या हो चाहएगा जो डी सी का वर्ग है वह भी एक बटे चार A.C. का वर्ग प्लस B.D. का वर्ग आएगा समीकर नमबर 3 ठीक अब अगला B.O.C. में तरभुज B.O.C. में होगा B.C. क्या होगा पहले बच्छो B.C. का वर्ग ब्राबर 1 बटे 4 A.C. का वर्ग प्लस B.D. का वर्ग समीकर नमबर 4 यह चार समीकरन हो गए अब चारो समीकरन को आप कि अगल जोड देजिए प्यारे बच्छो देखिए आपको नहीं मिल जादाएगा समीकरन 523 चार आप समी रएक प्लस रएप प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 तो अब सवी कर्ड़ चार को जोडे ये एक शलए तौर जोड़ेंगे तो आपकर बूस आपक ईक चाहत Hey अब आप देखिए इन चो सबको आज़कर साहए ऑपको करना था उपने प्राफ्ट करना तो आपने प्राट्रीया कि देखें कितना गजब मक्षन के जैसा सवाल आया है देख लिए आप इसका एक इसके इंसाड लेजेगा और कहीं भी कोई डाउट हो रहा होगा ना तो कमेंट सेशन में कमेंट जरूर करीजिए का कि सर्जी मुझे यह चीज नहीं समझ आई है तो हम उसका जवाब यानि उसको बीची के अभ्यंतर इस्तित कोई विंदू ओ तता ओडी लंब है बीची पर यानि जो ओडी है ओडी दिखाई पड़ ना ओडी यह बीची पर लंब है ओई ओई एसी पर लंब है और ओफ अबी पर लंब है तो दरसाइए कि यह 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 इतना पार्ट आपको सिद्ध करना पर बच्छों तो हमने रचना किया है रचना में जो चीजे किया है सबसे पहले आप वो लिख दीजेगा पहले ओए ओबी और ओसी रेखाखंड खीचा है ओए ओबी तथा ओसी रेखाखंड रेखाखंड खीचा कि यह इतनी बाते बाते क्लिर हो रहे होंगी बिलकुल अब हम बाते करेंगे आगे की हमको यह फई-पार्ट रूफ़ करना है तो हम यह फई-फउत भाग लेके चलना है फश्ट भाग के लिए हमारे पास कंशी तरहःधे चलना है या क्या करना तो सबसे पहले आदि आप देख पा रहे होंगे एफ उधर की साइड उधर की तरफ आपको देखे एफ है तो एफ है कहां पर एफ दिखाई पढ़ा प्यारे बच्चो एफ तो ये वाला भी तुनब्ब्ब्ब्ब होगा तो क्या हम त्रफ त्रफ Z Z Z A O F की बात करें त्रफूज तुनब्बग एफ और में कर्ण ये होगा कर्ण कौन होगा प्यारे बच्चो ए ओ होगा तो कर्ण ए ओ का वर्ग बराभर हो आप का वर्ग प्लस ओफ का वर्ग समीकर नंबर एक हो गए क्या इतनी दिक्कत किसी को नहीं होना चाहिए अब आप अगला देखिए बीडी बीडी कहां पर दिखाई पड़ रहे हैं बीडी आपके सामने यह हैं देखिए यह तो बीडी कहां पर हैं तो आप देखिए बीडी यहां पर है तो तरभोज ओ डीबी में तरभोज ओडी बी में करण कौन है ओबी है तो करण ओबी का वर्ग बराबर लंब कौन है डीबी है लंब बीडी या डीबी का वर्ग प्लस आधार कौन है ओडी का वर्ग यह लेजें समीकर नंबर दो अब इसी प्रकार हमारे पास सीई तो सीई यहां पर है तो तुर्भोज यह भी समकोड होगा तो तुर्भोज OEC या CEO तुर्भोज CEO में कौन सा कड़ है यह करण आपका OC है तो OC का वर्ग बराबर यहां दिख नहीं रहा है प्याल बच्चों यहां देख लेते हैं अब OC का वर्ग बराबर करण का वर्ग बराबर लंब कौन है OEC का वर्ग प्लस आधार आधार है EC तो EC का वर्ग समीकरण नंबर 3 अब तीनों को जोड़ देते हैं समीकरण 1,2 और 3 को समीकरण 1,2,3 से भाईया जब तीनों समीकरण को आप जोड़ दीजीगा तो एक पक्च एक तरफ जुड़ेंगे दिखिए यह आपका O-A हो सकता है O-A तो O-A का वर्ग प्लस O-B का वर्ग O-B का वर्ग प्लस कोन आ जाएगा O-C का वर्ग बराबर अब इधर वाले पक्च को जोड़िए आप लोग A-F का वर्ग प्लस O-F आजाएंगे O-F का वर्ग प्लस फिर B-D का वर्ग कौन है प्यार बच्चो B-D का वर्ग प्लस कौन है या O-D का वर्ग B-D का वर्ग प्लस O-D का वर्ग अगला प्लस कौन है O-E का वर्ग कौन है O-E का वर्ग प्लस E-C का वर्ग आएए अब हम अगर प्रूब के अस्दान पे चलें तो हम देख रहे होंगे कि OD, OE और OEF सेलेक्ट करते हैं OD, OE और OEF OD, OE और OEF ये तीनों इधर की तरफ लादें तो प्लस वाला इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा तो OE का वर्ग प्लस Здесь OEK works by बराबर, MONS लगाएग कि हमारा जो ये ODRH ये इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा माइनस OD का वर्ग THIS इधर आएगा तो ये भी OE का वर्ग हो जाएगा, माइनस में और ये माइनस M जो बचा हुआ है उधरी की तरफ लिग दीजे तो बचा कौन है एक का वर्ग बचा है और कौन बचा है यह बचा है कौन बचा है बचा है और कौन बचा है एसी का और तो आप मिला सकते हैं आगे पीखे एसी और सी एक ही होता है तो फ़र्स्ट भाग आपका क्या हो जाता है जो सेकेंड नमबर यह कर रहा एफ प्लस बीडी और सी एफ है कहां पर एफ यह वाले हैं तो अब हम करते क्या है प्यारे बच्छो दोस्तों हम बात करते हैं अब जो सेकेंड पॉर्सन हमको प्रूब करने के लिए हमारे पास इन तिर्वुजों का मदद लेना पड़ेगा कौ सकंटों बीडी ओडीबी त्षिपूज ओडीबी में पय्था गुरस्प्रमें लगाएंगे तो कंड कौन होगा ओबी होगा कंड़ ओबी का βर्ग बराबर लंब है बीडी तो दीडी का वर्ग प्लस आधार कौन है बीअ लंब वीडी आधार कौनों का OD का वर्ग समीकर नंबर चार समीकर नंबर चार तीन तो पहले बना लिये थे ना अब उसी प्रकार हम अगली बात करेंगे O DC में तरभोज O DC में तरभोज O DC में कर्ड कौन है OC है तो कर्ड OC का वर्ग बराबर OD का वर्ग प्लस DC का वर्ग OD का वर्ग प्लस क्या हो जाएगा DC का वर्ग समीकर नंबर पांच समीकर चार और पांच को घटा देते हैं भाईया समीकर नंबर 4 में से पांच को क्या घटा देते हैं समीकर नंबर 4 माइनस समीकर नंबर 5 समीकर चार OB का वर्ग माइनस OC का वर्ग बराबर देखिए घटाने लगेंगे तो OD OD कैंसिल हो जाएगा OD OD कैंसिल हो जाएगा क्यों बचेगा BD का वर्ग माइनस DC का वर्ग यह आगए और 3 में फांच समीकर चार फट लेकर हैं इन डोनों को हट करेंगे वयसे इन डोनों करने वाल करने अब इसी प्रिकार हम इसी प्रकार तो वाइब चस्क्राइब आपने यह निकाला है अवी का वर्ग मैइनस और सी का वर्ग बराबाबर बी डी का वर्ग मैंट ہन इसी प्रकार हम इन दोनों त्रफुज कॉल करेंगा ऊ इन दोनों त्रफज को तो भी स अब हम लिखेंगे इसी प्रकार क्या लिखेंगे इसी प्रकार त्रहोज ए ओ एफ में त्रहोज ए ओ यप तथा अगला त्रहोज बी ओ एफ में अगला त्रहोज बी ओ एफ में आईए अब जो चीज़े लिखना हम इधर की दर लिखेंगे अब बात करते हैं अब देखिए जैसे आपने क्या कि इन दोनों को माइनस किये थे तो जो सेम चीज़ता हो कैंसिल हो गया था ओडी ओडी उसी प्रकार ओडी उन दो तक विखनाने वाला नहीं है अब कौन आएगा वह बहुत है तो जाएगा ओडी माइनस ओडी का वर्ग बराबर क्या हो जाएगा एफ का माइनस अपड़ का वर्ग समी कर नमबर बना लिए हैं साथ बना लिजेगा ठीक अब इसी प्रकार हम इस तर्वज की बात करेंगे AOE इसी प्रकार त्रवोज AOE तथा त्रवोज COE में त्रवोज COE में अब AOE COE में अगर हम देख पा रहे होंगे तो AOE उभैनिस्ट्रत यह आएगा ही नहीं कर्ण कोन है OA और OC तो OA का वर्ग माइनस OC का वर्ग बराबर क्या हो जाएगा ध्यान से दिखेगा OA का वर्ग माइनस OC का वर्ग बराबर हो जाएगा OA का वर्ग माइनस EC का वर्ग समीकरण नमबर आठ अब आप समीकरण छह साथ और आठ इन तीनों समीकरण को घटा दिजिए अब आप सुचिए कि आपको घटाना है कि जोड़ना है तो आपके पास AF का इसका प्लस BD का इसका प्लस CE का इसका रहा है तो AF और BD सी अगर हम बात आप से करें कि समीकरण छह और साथ और आठ को घटाने से तो नहीं प्राप्त होने अला प्यारे बच्चो तो इसलिए हम समीकरण छह साथ आठ को जोड़ देंगे तो क्या इन सब चीजों को या उपर की इन चीजों को अगर आपने इसके इन सोट लिया होगा तो थोड़ी देल के लिए मूब कर लेते हैं तो लिखते हैं समीकरण छह प्लस समीकरण साथ प्लस समीकरण आठ से छा क्या है यह दिखिये ओपी का वर्ग माइनस ओसी का वर्ग ॉ?- बड़ाबर अभ इदर yo dg − DC वहां हो जाएगा माइनस एफ awhile — माइनस एफ बी जोड़ पिर क्या कै प्लस एग वर्घ माइनस एफ एच कर किक दोनों प्क्षाप में लेखे और जोड़ दिए अब देखेए तो भी ओव वी से फीर ऐसी नेके कि निए यहां देखे तब ने जो यह चीजज आया है और का उए का वर्ग यहां ऊना चाहुक हां ऐसी का व्र Effect मिनस एक टिए चीज़ आपको अजाएगा BD का वर्ग माइनस DC का वर्ग प्लस AF का वर्ग माइनस क्या हो जाएगा FB का वर्ग प्लस AE का वर्ग माइनस EC का वर्ग अब जो चीज़ इधर माइनस है माइनस वाले इधर कर दीजिए प्लस हो जाएगा प्लस वाला उद्रही है प्लस वाला आपके पास क्या-क्या-क्या-अ-फ-बी-डी-ई-ए-फ-बी-डी-ई-दिख रहा और-चिए-टो प्यारे बच्चों-ची-ए-आपका है माइनस है तो हम इनको पलट सकते हैं इनको इधर कर सकते इनको इधर कर सकते हैं अर्थात हम कह दें ऐसे लिखा जा सकता इसको से कावर्ग माईनेस ai का वर्ग यह चीर में बिल्कुल लिख सकते आप इनको को यहां हो जाएगा सिर्वे से का तो इसलिए तो यह उसे कि अब दिखें अब क्या खरेंगे सब्सक्राइब यह तो इदर आएगा तो इस यह बच्छों इस प्रकार आपका यह जो unden प्रश्ण है इसका यह गंप्लिट होता है और यह रहा आपका आठवा नंबाव पॉनुट्ट अग्प्लिट तो आज की लेफ्टर में हम लोग केवल यहीं तक बात करेंगे और इस अध्याय का जो बचा हुआ प्रेशन है वह हम नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले प्यारे बच्छो तब तक के लिए आप इन आग सवालों का अभ्यास जम के कीजिएगा अगर कहीं भी कोई बलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक क्लिए वीडियो देखें इंजॉय किजिए प्यारे बच्छो थैंक्यू आल दिया स्टूडेंट थैंक्यू